Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna.
Techno ruhez में आपका स्वागत है। आइए दोस्तों, हमारे फेवरेट वीडियो सीरीज में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पांच ऐसे कमाल के फाइव जी स्मार्टफोन्स के बारे में बताऊंगा जो आपको इंडिया में पंद्रह से बीस हजार की रेंज पर मिलेंगे। आपको पता है इंडिया में इस प्राइस रेंज पर इतने सारे फोन्स है जिसकी कोई हद नहीं है, वॉर छिड़ चुकी है और उसमें भी जितने फाइव जी फोन्स है, ओ my God, उसकी भी कोई हद नहीं है। और उसमें से कुछ फोन्स बाहर निकालना मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट काम था, लेकिन यही हमारा काम है, ठीक है, don't worry. तभी तो आपने वीडियो पर क्लिक किया है और अगर आपने क्लिक किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, लाइक भी करिए और कमेंट में जरूर बताना कि आपका फेवरेट फाइव जी फोन कौन सा है between fifteen to twenty thousand. अब सबसे पहला फोन जो है दोस्तों, वो बताने से पहले बता दूं, हम असेंडिंग ऑर्डर से स्टार्ट करेंगे, लोवेस्ट टू हाईएस्ट। बहुत सारे फोन्स थे लेकिन हमने जो पिक किया है उसकी वजह भी है, उसके बारे में भी आपको बताया कि क्यों किया है। पहला जो फोन है पंद्रह हजार से स्टार्ट होता है, four G B RAM, sixty four G B storage, ये है Poco M four Pro five G. देखिए दोस्तों, आपकी बजट सिर्फ पंद्रह हजार ही है, इसके ऊपर आपको नहीं जाना है। वैसे सेल पर आपको उसको और भी नीचे ला सकते हैं। तो ये फोन आपको MediaTek Dimensity eight ten five G chipset दे रहे हैं, which is completely good. ये चिपसेट बहुत अच्छी है। उसी के साथ दोस्तों आपको उसमें फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, thirty three watt fast charging है, बैटरी चार्जिंग यहां पर दोनों आपको अच्छा मिलता है। बाकी Xiaomi के फोन है तो इसमें आपको उन्होंने type C port, three point five M jack, dual stereo speakers, I R blaster, side mounted fingerprint scanner, ये सब कुछ मिलता है। हाइब्रिड स्लॉट दिया है, ये थोड़ा आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। उसी के अलावा आपको डिस्प्ले जो है बड़ी है, सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की फुल एच डी प्लस वाली एक I P S display, punch hole वाले डिस्प्ले, लेकिन नाइंटी हर्ट्ज की हाई रिफ्रेश रेट, ये चीज मुझे अच्छी नहीं लगी। At least hundred twenty hertz आपको यहाँ पर देना ही चाहिए था। सॉफ्टवेयर दोस्तों पोको लॉन्चर है, M I U I पर है, तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों को पसंद है, कुछ लोगों को नहीं भी है, पर यहां पर यह चीज जरूर कहूंगा कि इंप्रूव कर रहे हैं। Redmi Note eleven T five G में हमने इस्तेमाल किया है, इसमें और उसमें ज्यादा फर्क नहीं है, दोनों फोन सेम है। और हम आपको जितने भी फोन्स बता रहे हैं वो हम यूज किए हुए हैं, ऐसे हवा में नहीं बताते, ठीक है। तो मेरे पास वो फोन आया नहीं, लेकिन हमको पता है उसमें क्या होगा। कैमरे की बात करूं तो पीछे पचास मेगापिक्सल कैमरा है, अल्ट्रा वाइड सेंसर वगैरह भी है, सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी है। इसमें हमने जब कैमरा टेस्ट किया था प्राइस के हिसाब से मुझे ठीक लगा था, उसमें भी कुछ वैसे ही होगा। और साथ में दोस्तों आपको L P D D R four X RAM support, U F S two point two storage का सपोर्ट है, ये भी आपको बढ़िया मिलता है। वैसे इस प्राइस पर मोटोरोला जी फिफ्टी वन भी है, लेकिन स्नैपड्रैगन फोर एटी प्लस जो है वो Dimensity eight ten five G जितना पावरफुल नहीं है, स्लाइटली ये वाला उससे बेटर है, इसलिए मैंने इसको पिक किया हूं। और वहां पर कैमरे में मैंने कुछ बहुत सारे बग्स देखे थे जो हमने अनबॉक्सिंग के वक्त बताए थे, मैंने सोचा यार चलो उससे बेटर है कि ये वाला फोन हम यहाँ पर उठा लेते हैं। तो ये फोन दोस्तों पंद्रह हज़ार पर बढ़िया है, जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद सोलह हज़ार रुपये पर आपको मिलेगा वीवो का टी वन फाइव जी। इस फोन में कॉम्प्रोमाइजेस काफी है, लेकिन ये केपेबल भी है कहीं ना कहीं, इसलिए मैंने इसको ऐड किया हूं। देखिए दोस्तों ये सोलह हज़ार पर है, फोर जी बी की रैम है, one twenty eight G B storage, storage ज़्यादा है और अगर आप इसको ऑफर पर ट्राई करेंगे तो ये पंद्रह हज़ार तक जा सकता है। तो पंद्रह हज़ार पर एक five G phone with one twenty eight G B storage, ऐसे कॉम्बिनेशन हमें ज़्यादा नहीं मिलते, इसलिए मैंने इसको पिक किया हूं। उसी के साथ Qualcomm Snapdragon six ninety five जो चिपसेट है, ये डायमेंसिटी एट टेन से भी स्लाइटली बेटर है।
वो चीज़ आपको यहाँ पर अच्छी मिलेगी। हाँ, फाइव जी बैंड्स कम है, दो ही है, जो कि नहीं होना चाहिए था। हमने अनबॉक्सिंग के वक्त सारी चीज़ें बताई, आप जाके वो देख लीजिए। फॉर्म फैक्टर इसका अच्छा है दोस्तों, डिजाइन अच्छी है, फ्लैट एजेस के साथ आपको मिलता है, डिस्प्ले भी अच्छा है, high refresh rate hundred twenty hertz की एक I P S display, लेकिन वाटर ड्रॉप है, ये एक थोड़ी सी चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी क्योंकि मॉडर्न फोन्स ऐसे नहीं होने चाहिए, लेकिन स्टिल डिस्प्ले अच्छा है। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, चार्जिंग बहुत कम है, अठारह वॉट है, थर्टी थ्री what यहाँ पर होनी चाहिए थी। कॉम्प्रोमाइजेस बहुत है इस फोन में। और कैमरा दोस्तों लेकिन अच्छा है, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। इसमें हमने जब टेस्ट किया था आपको बताया था, डे नाइट के भी फोटोज अच्छे आ जाते हैं और सॉफ्टवेयर भी अच्छा है, एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ आता है, फन टच वगैरह चलता है, तो ये सारी चीज़ें अच्छी। तो काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी है, बहुत सारी चीज़ें नहीं भी अच्छी, लेकिन मुझे लगता है कि ज़्यादा स्टोरेज चाहिए आपको और चिपसेट अच्छी चाहिए, केपेबल चाहिए फिफ्टीन थाउजेंड की रेंज पर, तो ये भी एक फ़ोन अच्छा है जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों उन्नीस हजार रुपये पर आता है मोटोरोला का जी सेवेंटी वन। काफी सारी चीजें इस फोन में जिसके लिए मैं आपको ये फोन रेकमेंड करता हूं। पहले तो स्टोरेज और रैम ज्यादा है, सिक्स जी बी की RAM, one twenty G B storage है, स्टॉक एंड्रॉइड है, फाइव जी के साथ क्लीन एक्सपीरियंस काफी कम मिलता है और वो हमें मोटोरोला प्रोवाइड करता है, तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर अच्छा होगा। कैमरा भी इसका अच्छा है, फिफ्टी मेगापिक्सल रियर है और आपको सोलह मेगापिक्सल सेल्फी है। मैं इसको मोटोरोला का जो जी थर्टी वन आया था ना, वो जी फिफ्टी वन अभी जिसके बारे में बताया, उनसे इसका कैमरा मैं आपको बता सकता हूं कि थोड़ा बेटर है। साथ में फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है और thirty three watt fast charging है, तो चार्जिंग भी अच्छी है, बैटरी भी आपको यहां पर अच्छी मिलती है और इसका बैटरी बैकअप अच्छा है, हमने वीडियो में आपको बताया था। साथ ही साथ डिस्प्ले भी अच्छा है, सिक्स पॉइंट फोर इंच की फुल एच डी प्लस वाली, लेकिन ये एक AMOLED display, yes I P S नहीं है। हाउएवर हाई रिफ्रेश रेट होनी चाहिए थी, लेकिन स्टिल एमोलेड देखकर कहीं ना कहीं हम थोड़ा सा बोलते ना एक गम का घुट पी लेते हैं, चलो कोई बात नहीं एमोलेड डिस्प्ले, तो कलर्स अच्छे हैं, ब्राइटनेस अच्छी है डिस्प्ले की, वहां पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और साथ ही साथ Qualcomm Snapdragon six ninety five five G chipset, बहुत ही अच्छी चिपसेट है और मोटोरोला का फोन, इसमें मल्टीपल फाइव जी बैंड्स भी आपको मिलते हैं और बाकी आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर और बाकी की जो बेसिक चीज़ें वो सब कुछ आपको कहीं ना कहीं अच्छी मिलती है। तो मुझे लगता है कि ये फोन भी एक बहुत ही अच्छा पैकेज है। उन्नीस हज़ार पर आप ट्राई करो, प्राइस और कम हो सकती है, जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अठारह हज़ार पर आता है Realme का नाइन प्रो फाइव जी। हाल ही में दोस्तों इंडिया में लॉन्च हुआ है, मतलब एक दो दिन पहले की बात है। और ये आपको six G B RAM, one twenty G B storage, ये मैं स्टार्टिंग प्राइस बता रहा हूँ, इसके ऊपर भी आपको एक मिलता है। अब यहाँ पर इस फोन को ऐड करने का वजह ये है कि ये प्राइस मुझे ठीक लगी है, ये फिलहाल के लिए इंट्रोडक्टरी, ये अभी क्या पता आगे बढ़ जाए, लेकिन स्टिल यहाँ पर Qualcomm Snapdragon six ninety five five G chipset है, आपको फाइव जी बैंड्स भी इसमें थोड़े ज़्यादा मिलते हैं। साथ ही साथ हाई रिफ्रेश रेट की डिस्प्ले हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज वाली, लेकिन ये एक I P S display और पंच होल वगैरह आपको देखने को मिलेगा, तो ठीक है। पीछे आपको sixty four megapixel rear camera है, सोलह मेगापिक्सल सेल्फी है। कैमरे के बारे में ज्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि फोन हमारे पास आया नहीं है, हमने टेस्ट नहीं किया है, तो उसके लिए आपको थोड़ा रोकना पड़ेगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, thirty three watt fast charging वगैरह है, एंड्रॉइड ट्वेल्व है, रियलमी you I three आपको मिल रहा है। वहां तक ऑन पेपर्स जो स्पेक्स है प्राइस के हिसाब से ठीक है। बाकी ये फोन जब हमारे पास आएगा हम आपको अनबॉक्स करके जो भी अपनी ओपिनियन है वो जरूर देंगे, लेकिन स्टिल ये बनता है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड, इसीलिए मैंने यहां पर इसको ऐड किया हूं। और फाइनल जो स्मार्टफोन है बीस हजार रुपये पर, मुझे लगता है आपने यहां से देख लिया है, ये है इन्फिनिक्स का ज़ीरो फाइव जी। देखिए दोस्तों, ऑनेस्टली कहूँ तो इसको ऐड करना बनता ही है। इस बार इन्फिनिक्स ने बहुत अच्छा काम किया है। पहली तो सबसे बढ़िया चीज़ इसमें है कि MediaTek Dimensity nine hundred five G chipset, ये चिपसेट बहुत अच्छी है। आप इसको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव से भी स्लाइटली बेटर बोल सकते हैं। और उसी के साथ इसमें थर्टीन फाइव जी बैंड्स, तो फाइव जी बैंड्स भी आपको इनफ देखने को मिलते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, इसका कैमरा इस बार बहुत अच्छा है, forty eight megapixel triple camera setup है, लेकिन फोटोज जो आए थे वो बहुत अच्छे थे। पहली बार मुझे कोई इन्फिनिक्स के फोन में कैमरा ढंग का लगा था। सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी है, सेल्फी भी अच्छी है। और मैं डे और नाइट दोनों बोल रहा हूँ, वीडियोस जोड़कर बोल रहा हूँ, तो हमारे अनबॉक्सिंग आप जरूर जाके देखना, आपको पता चलेगा। साथ ही साथ दोस्तों दिखने में भी ये फोन अच्छा है, लेदराइट थोड़ा बैक आपको डिजाइन देखने को मिल रही है, तो कुछ अलग चीज उन्होंने यहाँ पर दी है। और उसी के साथ सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच की फुल एच डी प्लस वाली एक I P S display और हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज की आपको हाई रिफ्रेश रेट मिलती है। डिस्प्ले बड़ी है, पंचोले, ये भी आपको यहाँ पर ठीक मिलता है। एमोलेड होता तो थोड़ा बेटर होता, लेकिन नहीं, कहीं ना कहीं तो कॉस्ट कटिंग करेंगे ही ब्रांड, जो उन्होंने डिस्प्ले में शायद की है। फाइव थाउजेंड एम एच की battery, thirty three watt fast charging, charging भी अच्छी है, बैटरी भी आपको अच्छी मिलती है। बस एक जगह जो सबसे ज़्यादा आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना है वो है इसका सॉफ्टवेयर। हमने बहुत फीडबैक दिया है, बस क्या है कि सॉफ्टवेयर बुरा नहीं है, बस थोड़ा स्टटर कहीं ना कहीं होता है और कहीं ना कहीं आपको उसमें एड्स दिखाई देंगे जो पॉपअप्स होते हैं वो अनोइंग है, बाकी तो ठीक है। बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं सॉफ्टवेयर में जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सबसे एक और बढ़िया चीज़ L P D D R five RAM support और U F S three point one storage support. ये फोन साला जितना भी हमने यूज़ किया अभी तक लैग नहीं हुआ है। App open close, multitasking, memory में बहुत सारे ऐप्स रहते हैं। वेरी गुड इन्फिनिक्स। तो बीस हज़ार पर eight G B RAM, one twenty G B storage, ये भी एक बढ़िया पैकेज है जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वो सारे फाइव जी स्मार्टफोन्स हैं जिनमें ज़्यादातर सब नए फ़ोन्स हमने आपको बताए, जिनमें आपको अगर दो तीन साल के अपडेट्स भी मिले तो आप आगे तक और अपडेटेड भी रहेंगे। तो मैं आपको ये रेकमेंड करता हूँ, उनको आप जाके चेकआउट करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। देखिए उसके अलावा बहुत फाइव जी फोन्स है, लेकिन किसमें डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड है, किसमें MediaTek Dimensity eight hundred U है, वो इन जो चिपसेट जो आपको मैंने इनमें बताया इनसे ज़्यादा बेटर नहीं थी, इसीलिए हमने इन फोन्स को पिक किया। तो जाइए चेकआउट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए ऑलवेज कीप स्माइलिंग।